Dum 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 ba da dum dum da ba da dum dum ba da dum dum da ba da dum dum.
Hello friends and family, आज मैं आप लोगों के साथ एक झटपट बनने वाले डेजर्ट को शेयर करने वाली हूँ। इसके लिए मैंने वन ग्लास ऑफ मिल्क लिया है, नॉर्मल मिल्क जो आप घर में यूज़ करते हैं। और जो मैंने अभी डाला है वो है मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर आप ती, तीन से चार चम्मच ले लीजिए और इसे पानी में घोल लीजिए थोड़ा सा, या दूध में, जो भी आपका मन चाहे, दूध में भी आप घोल सकते हैं। मैंने दूध में घोला था। और केसर को आप कुछ केसर ले लीजिए और उसे भी दूध में आप घोल के रख दीजिए। इसे मैंने केसर को दूध में घोल लिया था और इसको मैं तरह चला के डाल देती हूँ। तो आपके घर में अगर केसर नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, बट केसर से एक कलर बहुत अच्छा आता है, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर होगा तो इसे डालने की कोशिश कीजिए क्योंकि डेजर्ट का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो ये डेजर्ट देखिए आपके नॉर्मल मिल्क जो घर में आप यूज़ करते हैं उससे बनने वाला है। और इस डेजर्ट को बिल्कुल ये पाँच मिनट में बनेगा। देखिए आप लोगों के साथ मैं एक भी स्किप नहीं करती हूँ और पूरा डेजर्ट एक साथ बनाती हूँ। तो इसके लिए शुगर लिया है मैंने, तो मैंने एक बाउल शुगर लिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शुगर ले सकते हैं क्योंकि डेजर्ट थोड़ा सा मीठा ही अच्छा लगता है, इस कारण मैंने इसमें शुगर थोड़ा ज़्यादा ऐड किया है। आपको अगर कम मीठा अच्छा लगता है तो आप कम मीठा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो फ्रेंड कभी-कभी ऐसा होता है कि देखिए हमारे घर में पाँच मिनट कोई मेहमान आ गए और घर में कुछ भी नहीं है, ना मीठा है ना ही कुछ ऐसा, घर में हस्बैंड भी नहीं है, तो कहाँ से ले आए, तब ये डेजर्ट आपका बहुत काम आएगा और झटपट ये बनने वाला है। और इसको आप घर में दे, ये इलायची को मैंने अलग से पीस लिया था, इसके छिलके निकाल लिए हैं। आपके पास अगर इलायची पाउडर है तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं, और नहीं तो आपके घर में तो सबके घर इलायची होती ही है। और ये एक स्पेशल इंग्रेडिएंट्स है जिसको मिलाने से आपका डेजर्ट पूरा होगा। तो आप लोग इसे पहचान पा रहे हैं ये क्या है? ये दोस्तों ये ब्रेड है, कोई चीज़ नहीं है। ब्रेड को मैंने क्या किया है, इसके साइड के पीसेस को काट लिया है, मैं अभी आप लोग को दिखाऊंगी करके। और उसको छोटे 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 टुकड़ों में मैंने तोड़ लिया। देखिए ये ब्रेड है, जो आप आम ब्रेड घर में यूज़ करते हैं वही ब्रेड है। इसको साइड से चारों तरफ से आप काट लीजिए ताकि इसके जो ब्राउन पार्टिकल्स है वो बाहर निकल जाएं। और इस वाइट पार्टिकल्स को आपको कुछ नहीं करना है, बस हाथ से, कोई शेप नहीं कुछ नहीं, बस हाथ से आपको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है। तो ब्रेड तो सबके घर में होती है। हम हाउस वाइफ की सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही हो जाती है कि कभी भी कोई मेहमान आ जाए तो सोचते रह जाते क्या दे, और कुछ अच्छा ना दे तो अच्छा भी नहीं लगता। तो मैं तो अगर अचानक आने वाले मेहमान होते हैं या फिर कोई घर में ही आ गए रिलेटिव्स, तो मैं झटपट ये चीज़ बना देती हूँ। और सभी जो रिलेटिव्स होते हैं सब सब ये पूछते हैं कि आपने ये बनाया कैसे, ये तो बिल्कुल रेस्टोरेंट से भी अच्छा लग रहा है खाने में। तो फ्रेंड्स आप लोगों को अगर मेरा ये वीडियो और ये डेजर्ट अच्छा लग रहा है तो इसे घर पर एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इतना अच्छा और इतना टेस्टी बनता है ना कि आप लोग एक बार बनाएंगे तो बनाएंगे, लगेगा कि फिर से बनाते रहे। और इसमें कोई परेशानी नहीं। देखिए मैंने कुछ नहीं किया, जो आपके घर की चीज़ें हैं मैंने उसी को यूज़ कर लिया। और देखिए ये अभी से कलर कितना प्यारा दिख रहा है इसका। और ये आपको बिल्कुल भी आप एक बार मार्केट से रबड़ी ला के देखिए और घर में इस रबड़ी को बना के देखिए, आप डेफिनेटली जो आपका टेस्ट होगा वो मार्केट से अच्छा होगा। मैं ये हंड्रेड परसेंट श्योर बोल रही हूँ। और जो भी मेहमान आएंगे वो तो खुश होके जाएंगे और आपसे बार बार पूछेंगे इसको कैसे बनाया है आपने। तो आप अगर सीक्रेट अपना शेयर करना चाहते तो आप बता दीजिएगा, तो आपको और तारीफ़ मिलेगी कि वाह क्या, मुझे तो मेरे खाने के लिए बहुत तारीफ़ मिलती है सबसे। मैं हमेशा ऐसा कुछ ना कुछ ट्राई करती रहती हूँ कि क्या बनाऊँ आज, क्या ये कुछ ना कुछ तोड़ मोड़ के मैं कुछ एक, एक स्पेशल डिश बना देती हूँ। तो ये देखिए ये कैसा बना है अभी, बिल्कुल भी ये आसान तरीके से बना है। हाउस वाइफ के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम खाने की होती है कि मैं क्या बनाऊँ क्या करूँ, लेकिन ना मुझे खाना बनाना बहुत अच्छा लगता है और अलग-अलग डिशेस तैयार करने में मुझे बहुत मज़ा आता है। तो ये देखिए मेरा ये तैयार रेडी हो चुका है। अब इसके आपके घर में जो भी ड्राई फ्रूट्स है आपके पास, बादाम, पिस्ता, काजू, किशमिश, वो ड्राई फ्रूट्स तो सबके घर में रहता है, जो आपके पास अवेलेबल हो। इसमें कोई भी स्पेशल नहीं है कि यही ड्राई फ्रूट्स आपको डालना है। मैं तो इसमें काजू बादाम ऐड कर रही हूँ। और ये फ्राइडे स्पेशल भी है क्योंकि हमारे घर में माँ संतोषी माता की पूजा होती है तो हम लोग फ्राइडे को कुछ खट्टा नहीं करते, तो इसलिए मैंने किशमिश उशमिश इसमें ऐड नहीं किया है। तो ये फ्राइडे स्पेशल भी अगर आप लोग कोई फास्टिंग करते हैं तो आप फ्राइडे स्पेशल भी इसे बना के खा सकते हैं। या फ्राइडे में अगर कोई मेहमान आ गए तो आप इसे ये बाहर से अगर मिठाई नहीं ला सकते, कुछ भी नहीं ला सकते, तो आप घर में ये डेजर्ट बना के उन्हें सर्व कर सकते हैं। मैं तो ये फ्राइडे स्पेशल ही आज बनाई हूँ। मेरे घर में भी फ्राइडे को कुछ मेहमान आ गए हैं तो मैंने ये झटपट बनाया है और उसी से आपको एक वीडियो भी शेयर किया है मैंने। तो आप भी इसे एक बार घर पर बना के देखिए और अगर अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे एक बार लाइक, शेयर और मेरे वीडियो में कमेंट कर दीजिए और अपने रिलेटिव्स और फ्रेंड्स को भी इसे ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि देखिए ये सब बहुत जल्दी बनने वाले हैं। आप लोगों को मेरी ये रेसिपी कैसी लगी इसे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को शेयर कीजिए। देखिए ये बिल्कुल पाँच मिनट में बनने वाली झटपट रेसिपी है और दानेदार और खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है। आप कभी इसे ट्राई करके देखिए और ट्राई करके मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि मैंने कैसा बनाया है और आपने कैसा लगा आप लोगों को। आपके घर में कोई भी मेहमान आ जाए आप तुरंत इस चीज़ को बना सकते हैं। तो इसलिए इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और आगे भी आपके साथ मैं बनी रहूँगी। इसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो thank you, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।